Hello friends, welcome to my channel the focus academy. My self Shubham Singh. आज हम करने जा रहे हैं क्लास एट का एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था जिसका नाम है EXPONENTS AND POWERS। उसका इंट्रोडक्शन पार्ट के फर्स्ट वीडियो तो मैंने आपको समझा दिया था। आज हम करने लगे हैं उसका पार्ट सेकंड, जो हम एक्सरसाइज पार्ट स्टार्ट करेंगे। वन बाय वन हम उसके सारे टॉपिक्स को अगेन रिपीट करेंगे इन हर एक क्वेश्चन में जो जो प्रॉपर्टीज अप्लाई होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। चलिए पोस्टर तो आप देख ही रहे हो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है? Evaluate three raise to power minus two. देखो यहां डालते हैं सॉल्यूशन, इसकी थिकनेस को थोड़ा बढ़ा लेते हैं। क्या क्वेश्चन है? इवेल्युएट क्या करना है? Three raise to power minus two. मैंने आपको सिखाया था कि जब भी x की पावर याद करो, जिस जिसने प्रीवियस वीडियो नहीं दी है, it's request to all of you, पहले प्रीवियस वीडियो देख लो ताकि आपको इंट्रोडक्शन पार्ट अच्छे से आ जाए, तो ताकि इजीली आप एक्सरसाइज पार्ट समझ सको। ठीक है, मैंने आपको बताया था कि अगर नेगेटिव कंपोनेंट होता है x की पावर माइनस वन माइनस वन, तो आप कैसे लिखते हो x की पावर वन अपॉन x की पावर वन। ठीक है, ऐसे ही बताया था। नेगेटिव वाले को डिनोमिनेटर में एक्सप्रेस करेंगे, न्यूमिनेटर को जब हम डिनोमिनेटर में करते हैं उसके पावर्स के जो साइंस होते हैं वो इंटरचेंज होते हैं। तो अब यहाँ पे थ्री की पावर माइनस टू, तो हम इसको लिखेंगे वन अपॉन थ्री की पावर प्लस टू। ठीक है, थ्री की पावर टू का मतलब क्या होता है? मैंने आपको बताया था थ्री की पावर टू का मतलब ये नहीं होता थ्री टू द सिक्स। मैंने आपको बोला था थ्री पावर टू मीन्स थ्री को दो बारी मल्टीप्लाई करना, किससे? इटसेल्फ नंबर से, थ्री थ्री द नाइन। तो ये इसका आंसर। ठीक है, क्लियर हो गया। बस इसी तरह के इवैल्यूएशन के पार्ट होंगे, ज्यादा मुश्किल नहीं होंगे, बट आपको कौन सा लॉजिक लगना है, कौन सी प्रॉपर्टी लगना है, ये आपको पता होना चाहिए। जब तक आप प्रॉपर्टीज पे नहीं अच्छी तरह कमांड ना होगे तब तक आपसे एक्सरसाइज पार्ट नहीं सॉल्व होगे। तो कोशिश कीजिएगा जो मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट दिया उसको ज्यादा से ज्यादा बार बार उसको वीडियो देखिए ताकि ज्यादा से अच्छे से आपको समझ आ जाए, तो और एक्सरसाइज पार्ट भी आप इजिली खुद सॉल्व कर सको, कोई भी इतनी मुश्किल नहीं है। चलिए, जैसे इसका पार्ट नंबर सेकंड क्या है, माइनस फोर की पावर माइनस टू। ठीक है, हम यहां लिखते हैं, हमें पावर से मतलब है ना कि किसे, बेस से मतलब नहीं है। हम यहां लिखेंगे वन अपॉन माइनस फोर था तो minus four, but negative two था तो हम क्या लिखेंगे, positive two. One upon minus four को टू टाइम्स मतलब minus four into minus four, one upon minus minus plus four four the sixteen. ये याद रखिएगा, इसको प्लस सिक्सटीन लिखते नहीं है क्योंकि जिसके साथ भी कोई साइन नहीं हो वो ऑटोमेटिकली वो प्लस का ही होता है। अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, एक डायरेक्ट, अगर पावर इवन नंबर होगी, क्या बोला मैंने, अगर पावर इवन नंबर होगी तो आंसर जो है इन टर्म्स ऑफ पॉजिटिव आएगा, अगर पावर नेगेटिव है तो आंसर भी नेगेटिव ही आएगा, याद रखिएगा इस चीज को। ठीक है, क्लियर हो गया। इसमें भी रीजन दे दीजिए जो हमने अप्लाई किया कि x की पावर माइनस वन जो होता है वो वन बाई एक्स होता है। बस इस तरह से छोटे छोटे रीजन देते जाइए, नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट करते जाइए, इजीली है। चलिए, दिख रहा है ना सबको इजीली, ज्यादा मुश्किल तो नहीं है ना। एक ही पार्ट, एक ही पेज पे अगर तीन पार्ट्स आ रहे हैं तो हम इसको खत्म कर ही देते हैं। अब देखिए One upon two whole power minus five. मतलब इसके कहने का मतलब है ये वन की पावर माइनस फाइव भी है और टू की पावर भी माइनस फाइव। अब देखिए सिंगल फंक्शन में मैंने आपको बताया x की पावर इनवर्स होगी तो वन बाय एक्स होगा, अगर होल पावर माइनस फाइव होगा तो हम क्या करेंगे इसको two upon minus one raise to power five. ठीक है, समझ आ गया। इसका भी रीजन यहां लिखते हैं, मैंने बोला कि अगर वन बाय एक्स की पावर इनवर्स है, वन बाय एक्स की पावर इनवर्स है, होल पावर इनवर्स है, तो आप इसको पूरे फंक्शन को चेंज, न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर में एक्सप्रेस कर दो और डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर में। ठीक है, numerator change to denominator, denominator change to numerator, but the signs of the powers will be interchange. Minus होगा तो प्लस, प्लस होगा तो माइनस में। Two upon one that is also equals to two, क्योंकि वन के साथ किसी भी नंबर को आप मल्टीप्लाई करो चाहे डिवाइड करो, वो नंबर वही आएगा, खुद ही आएगा। ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया, कोई doubt? Two raised power five का मतलब क्या होता है, मींस टू को पांच बार लिखना, फोर और ये आ गया फाइव, कितना आएगा टू फोर एट सिक्सटीन और थर्टी टू is the answer. ठीक है, क्लियर हो गया, कोई मुश्किल, समझ आ गया तीनों पार्ट्स। ये रहे आपके फर्स्ट क्वेश्चन के तीन पार्ट्स जो थे, इजी थे, इजी थे काफी ज्यादा, क्योंकि ये सारा का सारा इंट्रोडक्शन पार्ट में ही बेस्ड है हमारा, तो ये हमने कर दिए। फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई इसमें डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं कोशिश करूंगा जो भी आपका कमेंट होगा मैं उसको जो भी, जो भी आपको डाउट होगा मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट करते हैं। पहले स्क्रीनशॉट ले लो ये सबके सब। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंप्लीफाई करना है इसको। Okay, express the result in the power notation with the positive exponent. Simplify करो और पावर नोटेशन में इसका पॉजिटिव एक्सपोनेंट में इसका आंसर निकला है, इसकी जो पावर होगी उसको पॉजिटिव में लिखना है। ओके, कोई मुश्किल नहीं है। क्या क्वेश्चन क्या है पहले, माइनस फोर की power four is divided by minus four की पावर एट। ओके, अब हम करेंगे प्रॉपर्टीज को apply. When bases are same in case of division then powers are subtracted. हम यहां पे लिखेंगे माइनस फोर की पावर फोर माइनस एट। रीजन में लिखेंगे कि अगर x की power m divided by x की पावर n होगा तो that is equals to x equals to m minus n। यही सिखाया था मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में। तो माइनस फोर की पावर क्या आएगा, माइनस फोर, एट में से फोर जाएगा, फोर आएगा, बट हम नेगेटिव में इसलिए नेगेटिव है। अब ये बन गया x की पावर इनवर्स, तो अब इसको पॉजिटिव में लाने का मतलब है वन बाय माइनस फोर की पावर फोर। ये हो गया हमारा express result as a positive notation. ठीक है, क्लियर हो गया। अगर आप इसको टोटली सॉल्व भी करते हो तो आपका आंसर जो आएगा, एक आंसर हो गया यहां तक कि अगर एक्सप्रेस करना है in terms of positive notation वो यहां पे, अगर इसको प्रॉपर इवेल्युएट सिंप्लीफाई करना है तो माइनस फोर को आप तीन बारी लिखोगे, चार बारी लिखोगे, One four power power four है हाँ, four four the sixteen, sixteen sixteen the two fifty six. But positive notation में जब भी इवन पावर होगी तो प्लस आएगा और पावर होगी तो माइनस आएगा, दैट्स इट, ठीक है। आपको जो पूछा गया वो यहाँ तक पूछा गया, ठीक है, क्लियर। बट अगर सिंप्लीफाई करना है तो ये लाइन भी आपको ऐड करनी है, ये याद रखिएगा, ठीक है। कोई मुश्किल, क्लियर हो गया। क्या अप्लाई किया कि अगर डिवाइड के केस में बेसिस सेम होंगे तो पावर जो होगी वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, तो four minus eight that is equal to minus four. Minus four को नेगेटिव एक्सपोनेंट को अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में सॉल्व किया कि पॉजिटिव एक्सपोनेंट में एक्सप्रेस करना हो तो इसको न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर में एक्सप्रेस कर जाता है, उनके पावर्स के जो साइन होते हैं वो इंटरचेंज हो जाते हैं। तो यहाँ पे आंसर बन गया one upon two fifty six. और पॉजिटिव नोटेशन में अगर आंसर रखना हो तो one upon raised minus four की पावर फोर। ये याद रखिएगा कि पावर्स को पॉजिटिव नोटेशन में रखना है, ना कि बेस की बात की है उसने, उसे किसकी बात की है, power notation with the positive notation. Power की जो नोटेशन है उसको पॉजिटिव नोटेशन में रखना है, तो पॉजिटिव एक्सपोनेंट में रख दिया, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट, ये क्या है, ये तो ऑलरेडी पॉजिटिव में है। क्वेश्चन क्या है, वन अपॉन टू की power three whole power two, whole power two जो है ये ऑलरेडी पॉजिटिव में है, ठीक है, याद रखिए। इसका मतलब है वे वन का भी स्क्वायर है और टू पावर थ्री का भी स्क्वायर है, ठीक है। वन का स्क्वायर वन ही होगा चाहे वो कुछ भी हो, तो two power of the power should be multiplied, इसका मतलब three into two, one upon two raised power six, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है, क्लियर हो गया यहां तक। तो अगर इसका भी रीजन लिखते हो आप, because x की power m into n, power of the power होगा तो it should be multiplied, it means m into, ठीक है। अगर आप इसका आंसर लिखोगे तो क्या बनेगा, वन अपॉन टू को सिक्स टाइम्स लिख लेते हैं, कितना आएगा sixty four, two four eight sixteen thirty two और sixty four, that is one upon sixty four. Clear, कोई मुश्किल, समझ आ गया सबको, ठीक है। ये तो आसान आसान से पार्ट्स है, इतना भी मुश्किल नहीं है, बस पार्ट्स है इसके इसलिए लेंथी है, अदरवाइज ये मुश्किल नहीं है। क्या है, माइनस थ्री की पावर फोर, ठीक है, माइनस थ्री की power four into five upon three की पावर फोर। अब ये क्लियर मुझे भी नहीं है, ये अब, हम्म, जब मैंने इसकी पीपीटी बनाई थी, बट ये माइनस अंदर है या बाहर, हम्म, चलो मैं आपको दोनों तरीके से बता दूंगा, बट ये चेक कर लीजिएगा माइनस अंदर है या बाहर है। तो अभी फिलहाल के लिए मैं इसको ऐसे ही सॉल्व करता हूँ, ठीक है।
अब माइनस थ्री की पावर फोर पहली तो ये टर्म है, ठीक है? इसका मतलब ये फाइव की पावर फोर ये एक दूसरी टर्म ठीक है? और यहाँ पे थ्री की भी पावर क्या है? फोर। यहाँ तक क्लियर हो गया? माइनस थ्री की पावर फोर, फाइव की पावर फोर और थ्री की पावर फोर, ठीक है? अब अगर आप, मैं आपको एक पार्ट यहाँ पे करवाता हूँ, एक मैं ऐसे भी लिख देता हूँ, माइनस थ्री की power four into five upon three की पावर फोर। या तो इस तरह से होगा, अगर करेक्शन होगी तो इस तरह से होगा, ठीक है? अगर तो बाहर होगा तो वो यही है, अगर अंदर रखा होगा तब ऐसा होगा। मैं आपको दोनों तरीके से बता देता हूँ, कोई मुश्किल नहीं। देखो थ्री की पावर फोर, थ्री की पावर फोर, आप डायरेक्टली इसको काट सकते हो, नहीं तो फोर माइनस फोर भी कर सकते हो, वो भी बता देता हूँ कैसे करना है आपने। देखो माइनस रहा बाहर, थ्री की पावर फोर इंटू फाइव की पावर फोर और थ्री की पावर क्या है फोर, ठीक है? माइनस बाहर, डिवाइड हो रहे हैं आपस में, four minus four. In case of division when bases are same then powers are subtracted हो जाएगी, ठीक है? तो फोर माइनस फोर हो जाएगा, तो फाइव की पावर क्या बच गया फोर। यहां रीजन में क्या लिखेंगे कि अगर x की power m divided by x की पावर n हुआ, so that is equals to x की पावर m minus n, ठीक है? ये याद रखिएगा, इसके साथ कुछ नहीं है तो वन ही होगा, बट ये जो numbers आपस में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये न्यूमिनेटर है, ये डिनोमिनेटर है, it means ये आपस में क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। तो माइनस वैसे ही थ्री की पावर क्या आ गया जीरो और फाइव की power four. Anything raised to power zero which is equals to, ये याद रखिएगा, मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में शायद ये चीज स्किप की है, बट मैं यहां पे लिख देता हूं, किसी की भी पावर जीरो हो so that is equals to one. Anything raised to power zero which is equals to one. तो यहां पे क्या आएगा फाइव की पावर फोर, तो फाइव की पावर माइनस वन तो माइनस ही होगा। तो आप इसको फाइव की पावर फोर को कैसे लिखेंगे, वन टू थ्री और फोर, ठीक है? फाइव पे twenty five, twenty five, twenty five कितना होता है, six twenty five is the answer. कोई मुश्किल बताइए? अगर ये इसी तरह का क्वेश्चन यहां पे होता, मान के चलिए माइनस थ्री की पावर फोर इंटू फाइव की पावर फोर और ये थ्री की पावर फोर है, ठीक। अभी मैंने बताया इवन नंबर होगा तो पॉजिटिव आता है, ऑड नंबर होगा तो नेगेटिव आता है। इसका मतलब अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, माइनस वन की भी पावर फोर है और थ्री की भी पावर फोर है into five power four divided by three power four. अगर आप इस माइनस को बाहर लाते हो, आउटसाइड द लिमिट लाते हो, तो आप कैसे रिप्रेजेंट करते हो, माइनस वन, जो भी पावर होगी वो एज इट इज रहेगी, ठीक है। माइनस वन पावर फोर जो होगा वो वन ही होगा into three power four into five की पावर फोर डिवाइडेड बाय थ्री की पावर फोर। तो ये और ये कैंसिल कर देते हैं, नहीं कैंसिल करोगे तो अभी मैंने आपको तरीका सिखाया फोर माइनस फोर ही करना है, तो वन इंटू फाइव की power four, one into five power four कितना होता है, अभी किया six twenty five is the answer, तब भी आंसर यही आएगा। अगर माइनस बाहर होगा तो माइनस में आंसर आएगा, अगर माइनस अंदर हुआ तो पॉजिटिव में आंसर आएगा। ये इसका और इसका डिफरेंस है, ठीक है।
क्लियर हो गया सबको? कोई डाउट? चलिए नेक्स्ट करते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट लेते रहना साथ साथ, जो भी आपको डाउट होगा ताकि पता चल जाए। चलिए next question, part number fourth. क्या क्वेश्चन है? थ्री की power minus seven is divided by three की power minus ten into three की पावर माइनस फाइव। ठीक, क्लियर हो गया। डिवाइड के केस में बेसिस अगर सेम होंगे तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। दूसरी टर्म भी नेगेटिव में थी इसीलिए हमें ब्रैकेट डालने में, अदरवाइज आप इसको डायरेक्ट प्लस कर सकते हो। प्लस क्यों आएगा? क्योंकि डिवाइड के केस में बेसिस सेम होते हैं, पावर सब्ट्रैक्ट होती है, तो सब्ट्रैक्शन का ये साइन आ गया, तो माइनस वाली टर्म ये एज इट इज रही, इंटू थ्री की पावर माइनस फाइव। इसका पहले यहाँ पे एक रीजन लिखते हैं जो हमने प्रॉपर्टी अप्लाई की, x की power m is divided by x की power n that is equal to x की पावर m माइनस एन। कोई मुश्किल? समझ आ गया? तो यहाँ पे क्या आएगा, थ्री की power minus seven minus minus plus into three की पावर माइनस फाइव, थ्री की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर माइनस फाइव। टेन में से सेवन जाएँगे कितना आएगा, थ्री आएगा। ठीक है, क्लियर है ना, सबको दिख रहा है आराम से? चलिए अब मल्टीप्लाई के केस में अगर बेसिस सेम होते हैं तो पावर्स ऐड होती है। यहाँ पे लिखते हैं, ये एक दो चीजें छोटी छोटी चीजें याद रखिएगा, m प्लस एन। ठीक है, क्लियर। तो थ्री की पावर थ्री प्लस दूसरी टर्म क्या थी, माइनस में थी, इसलिए ब्रैकेट डाल दी। तो यहाँ पे आ गया three, three plus minus minus three की पावर फाइव में से थ्री के माइनस टू। ठीक है, तो यहाँ पे लिखते हैं हम थ्री की पावर माइनस टू का मतलब होता है वन बाई थ्री की पावर प्लस टू। यही किया था अभी, x की पावर माइनस वन का मतलब वन अपॉन एक्स। ठीक है, x की पावर माइनस वन का मतलब वन अपॉन एक्स। देखो साथ साथ रीजन लिखते रहना ताकि आपको अच्छे से याद भी हो जाएगा और क्वेश्चन भी क्लियर हो जाएगा। तो वन अपॉन, अगर आप इसको पॉजिटिव नोटेशन को खत्म करते हो, एक्चुअल आंसर में सिंप्लीफाई करते हो, one upon three three the nine, that is answer. ठीक है, समझ आ गया, इंपॉर्टेंट पार्ट है, आ सकता है पेपर में, दो नंबर में अगर आप देखो तो उस वेटेज में ये पार्ट आ सकता है, क्योंकि थोड़ा सा थोड़ा सा बीच में माइनस और माइनस का लॉजिक है, इस वजह से हम इस सेंस में हम बात करें तो आ सकता है, अदरवाइज इतना भी डिफिकल्ट है नहीं है। ठीक है, चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया सबने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो टू की power minus three into minus seven की पावर माइनस थ्री। अब दोनों की दोनों पावर सेम है, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे टू की पावर माइनस सेवन की पावर माइनस थ्री। ये कहां से आया? मैंने बोला कि अगर x की पावर m होगी, मल्टीप्लाई में y की भी पावर m है, दोनों पावर्स अगर सेम है तो हम ये लिख सकते हैं xy की पावर m।
ठीक, तो two seven the fourteen raise to power minus three. ठीक है, इसका रीजन यहाँ पे समझ आ गया, सबको क्लियर हो गया। अब इसको पॉजिटिव नोटेशन में बदलाने के लिए वन अपॉन माइनस फोर्टीन की पावर थ्री, तो यहाँ लिखते हैं हम x की पावर माइनस वन की power divide that is equal to one upon x की पावर वन। ठीक है, क्लियर हो गया सबको, कोई मुश्किल तो नहीं लग रहा ना? देखो मैं कोशिश करता हूं कि ज्यादा से ज्यादा पार्ट्स खत्म हो जाए, ना कि बिना टाइम वेस्ट किए हुए छोटी सी वीडियो में आपके पूरा का पूरा लेक्चर कंप्लीट हो जाए। ठीक है, मैं इसलिए क्वेश्चंस पे ज्यादा फोकस करता हूं कि क्वेश्चंस ज्यादा से ज्यादा खत्म कर पाऊं, ताकि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और वीडियो शॉर्ट वीडियो में ही आप पूरा का पूरा टॉपिक सीख सको। ठीक है, चलिए पॉजिटिव नोटेशन में बन गया, बस इसको ऐसे ही रख दीजिए। अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हो तो one upon minus fourteen into minus fourteen into minus fourteen, इसको सॉल्व कर लीजिए। फोर्टीन का क्या होता है one ninety six, one ninety six को अगर आप फोर्टीन से करते हो, four six the twenty four, four nine the thirty six और two thirty eight, four one the four और three seven six nine one four eight और सिक्स फोर्टीन, आठ आठ सोलह एक सत्रह और टू सेवन फोर फोर, तो हम यहां लिख देंगे minus time two seven four four. ठीक है, जब भी ऑड नंबर होगा तो आंसर माइनस में आएगा, इवन नंबर होगा तो आंसर प्लस में आएगा। ठीक है, वैसे तो आपको बोला नहीं, आपको खाली पॉजिटिव नोटेशन में रखना है, तो पॉजिटिव नोटेशन में रखने का मतलब यहां तक छोड़ना है। ठीक है, ये मैं सिंप्लीफाई भी साथ में कर रहा हूं ताकि नेक्स्ट क्वेश्चन में आप पहले ही अवेयर हो जाओ कि how to simplify that type of question. ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट करते हैं। चलिए third question, find the value of, इस तरह के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, वैल्यू पर्टिकुलर पूछी होगी, उस तरह के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं। चलिए क्या क्वेश्चन है, थ्री की power zero four inverse into two की पावर टू। सबसे पहली चीज, anything raised to power zero which is equals to one, four inverse means one by four, two की power two means two to the four. यहां तक समझ आ गया क्या लिखा? सबसे पहला रीजन यहां पे लिखेंगे कि x की पावर जीरो होगी तो आंसर क्या आएगा, वन आएगा। थ्री की पावर हो, नाइनटी नाइन की पावर हो, whatever it is, anything raised to power zero that is equals to one. And अगर कोई भी नेगेटिव इनवर्स होता है तो वन अपॉन एक्स करके उसको क्या कहा जाता है, in terms of positive notation. तो four power minus one that is equal to one upon four. तो हम इसका एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, four one the four plus one divided by four LCM ले लिया इंटू फोर, फोर से फोर कैंसिल कर दो तो four plus one that is equals to five, खत्म हो गया। ये इतना छोटा सा आंसर, ये वैल्यू पूछिए, छोटे बच्चों वाले क्वेश्चन है ना, काफी ज्यादा आसान क्वेश्चन है वैसे। ठीक है, समझ आ गया। फिर रिपीट कर रहा हूं, three raised to power zero is one, four inverse means one by four, two की पावर टू मींस फोर, टू को टू से करेंगे, टू इंटू टू क्या होगा फोर, फोर वन द फोर, एलसीएम लेना है, एलसीएम लेना तो सबको आता है, जिसके नीचे कुछ नहीं होगा उसका वन ही होगा। Four one the four plus one that is equal to five upon four, four और four cancel, five is the answer. ठीक है, समझ आ गया, क्लियर हो गया सबको।
चलिए नेक्स्ट पार्ट करते हैं। Two inverse four inverse is divided by two की पावर माइनस टू। ओके, हम सबसे पहले ऐसे लिखते हैं जो क्वेश्चन दिया हुआ है, two inverse four inverse is divided by two की power minus two. Two inverse means अभी बताया one by two, four inverse means one by four, divide as it is. Two inverse means two की power minus two means one upon two की पावर टू। क्या किया, जब इसको डिवाइड में केस में लाया तो पॉजिटिव को पावर्स को पॉजिटिव एक्सपोनेंट में एक्सप्रेस कर दिया। One, one into one, one, two four the eight, ठीक है, is divided by one, two की पावर टू मीन्स फोर। यहां तक समझ आ गया, कोई doubt? One by eight as it is. इसका रीजन क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे कि x की पावर जीरो होगा तो आंसर क्या होगा, वन होगा। वन बाय एट डिवाइड वाला जब मल्टीप्लाई में जाएगा तो क्या करेंगे, रेसिप्रोकल होता है। क्या करेंगे, डिवाइड वाले को जब मल्टीप्लाई में एक्सप्रेस करते हैं तो वो रेसिप्रोकल होता है। Reciprocal means divide, uh, numerator change to denominator and denominator change to numerator. Four one the four, eight one the eight, the answer is four one the four, four two the eight, that is the answer. ये हो गई इसकी पूरे एक्सप्रेशन की एक वैल्यू, ठीक है, that is one upon two, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। वन बाय टू की पावर माइनस टू, इस तरह का होल पावर नेगेटिव का अभी हमने प्रीवियस पार्ट किया। क्या क्वेश्चन है, वन बाय टू की power minus two, one by three की power minus two plus one by four की पावर माइनस टू। अभी बोला था अगर होल पावर नेगेटिव होगी तो आप उसको न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को क्या कर दो, इंटरचेंज कर दो, मतलब टू अपॉन वन की power positive two, three upon one की पावर पॉजिटिव टू और फोर अपॉन वन की power minus two, positive two plus two sorry. अब ये मत सोचना कि इन सबकी पावर माइनस टू है तो आप इसको इकट्ठा लिख लोगे, नहीं, वो इन केस ऑफ मल्टीप्लिकेशन में ही पॉसिबल होता है, बस यहाँ पे नहीं। Two upon one is two, three upon one is three, four upon one is four. अब टू की पावर टू मीन्स फोर, थ्री का स्क्वायर मीन्स नाइन, फोर का square means four, four the sixteen, three three the nine, two two the four, sixteen और फोर ट्वेंटी और plus nine, that is twenty nine is the right answer. ठीक है, समझ आ गया। रीजन में लिख दें यहां पे भी, बिकॉज वन बाय एक्स की पावर अगर माइनस वन होगी तो एक्स अपॉन वन की पावर वन, ठीक है, होल पावर क्या कर दिया, इंटरचेंज कर दिया। चलिए नेक्स्ट पार्ट करते हैं, क्या है। अब देखो इसको सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है। क्या लिखा है उन्होंने, थ्री की पावर माइनस वन, फोर की पावर माइनस वन और फाइव की power minus one. Raise to power क्या लिखा है, इन सबकी पावर क्या है, जीरो। तो हम इसको ऐसे लिखते हैं ना, छोटे से वर्ड में इसको खत्म करते हैं, x की power zero that is equals to one. ये पूरा का पूरा ब्रैकेट डली थी तो ये x माना anything raise to power zero that is equals to one. क्यों इसको इतना लंबा इलेबोरेट करेंगे, उसके बाद हम एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेने के बाद उसकी पहले पावर्स को पॉजिटिव एक्सपोनेंट में एक्सप्रेस करेंगे, फिर उसको एलसीएम लेंगे, कोई जरूरत ही नहीं है। तब भी हमें लास्ट में यही लिखना है कि LCM raised power zero which is equal to one, तो हम डायरेक्टली भी इसको लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, समझ आ गया, आसान है काफी ज्यादा। Fifth part double bracket, okay कोई मुश्किल नहीं है, ये हमें ट्रिपल ब्रैकेट देगा तो तब भी चल जाएगा। Curly bracket, semi bracket, minus two by three, minus two into two. चाहो तो मल्टीप्लाई कर लो, अदरवाइज पहले पॉजिटिव में एक्सप्रेस करते हैं। देखो करली ब्रैकेट, इसको लिखा थ्री अपॉन माइनस टू, इसको पॉजिटिव में बदला और ये टू, ठीक है। क्या? क्योंकि वन बाय एक्स की पावर इनवर्स होगा, मैंने बोला वन बाय एक्स का इनवर्स जो होगा वो क्या होगा, x by one power one, ठीक है। कि अगर होल पावर इनवर्स हुआ तो वो जब न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर एक्सप्रेस होंगे, इंटरचेंज होंगे, तो वो पॉजिटिव में बन जाएगा। मैंने इस माइनस टू को प्लस टू में लिखा, बस बाकी सब एज इट इज रखा। अब मैंने यहां पे लिखा थ्री की power three upon minus two, two और टू दोनों पावर थी, तो पावर ऑफ द पावर क्या होती है आपस में मल्टीप्लाइड होती है। क्यों होती है, अभी बताया था मैंने, x की पावर m इंटू एन होगा, so that is equal to x equal to m upon m into n. क्या होगा, x की पावर m इंटू एन होगा, तो x m n हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। तो हम यहां पे लिखेंगे three upon minus two, two to the four. अब ये थ्री की भी पावर फोर है और माइनस टू की भी पावर क्या है, फोर। थ्री की पावर का फोर का मतलब है थ्री को फोर बार फोर टाइम्स लिखना, और माइनस टू की पावर फोर का मतलब है माइनस टू को भी कितनी, how many times, four times लिखना। ठीक है, समझ आ गया सबको, कोई मुश्किल तो नहीं। Three three the nine, nine nine the eighty one, two four eight और सिक्सटीन। मैंने अभी बताया था अगर पावर जो है वो इवन नंबर होगी तो आंसर प्लस आएगा, पावर ऑड नंबर होगी तो आंसर क्या आएगा, माइनस में आएगा। क्लियर हो गया, कोई मुश्किल किसी को? ठीक है, समझ आ रहा है सबको। चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। फोर्थ क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसमें तीनों क्वेश्चन से इसको पूरी की पूरी एक्सरसाइज को खत्म करेंगे। इवेल्युएट, चलिए इवेल्युएट करते हैं। अभी किया था हमने, एट की power minus one into five की power three, okay, is divided by two की पावर माइनस फोर। ऐसे क्वेश्चन। सबसे पहले हम यहां पे ये देखें, ये दोनों नेगेटिव, ये नेगेटिव में और ये नेगेटिव में, ऐसा ही बोला ना। इसको ऊपर ले जाते हैं Five power three as it is और इसको नीचे ले आए। जब भी हम न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को इंटरचेंज करेंगे तो उनकी पावर्स के साइन इंटरचेंज होंगे। तो अगर यहाँ माइनस फोर है तो ऊपर जाके प्लस फोर होगा, अगर ये माइनस वन है तो नीचे जाके प्लस वन होगा, ठीक है। अब इसको करते हैं सॉल्व। अगर सॉल्व नहीं करना तो हम इस तरह से कर सकते हैं, टू की पावर फोर, फाइव की power three, eight can be written as two की पावर थ्री, ठीक है। क्यों? अगर नहीं पता चलेगा, two four the eight, two to the four और टू वन द टू, ठीक है। तो देयरफॉर एट को हम कैसे लिखते हैं, two into two into two, तो टू की पावर कितनी है, थ्री। तो एट को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। ये रीजन आपको देना नहीं है, बट अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए साइड पे रफ कर लेना। अब बेसिस सेम है, पावर्स डिवाइड का केस है, तो पावर्स क्या होगी, माइनस होगी। इंटू फाइव की पावर थ्री तो वैसे ही रहा। रीजन में क्या लिखेंगे हम इसका, बिकॉज अगर x की पावर m डिवाइड होता है x की पावर n से, तो x की पावर m माइनस एन हो जाएगा। कोई मुश्किल? क्या बोला, अगर 2 की पावर 4 और 2 डिवाइडेड बाय 2 की पावर 3 है, इट मींस 4 माइनस थ्री, तो 2 की पावर 4 माइनस थ्री जो होगा वो क्या होगा, 1 इंटू फाइव की पावर 3। समझ आ गया सबको, कोई मुश्किल तो नहीं है ना। चलिए अब इसको इवेल्युएट करते हैं। टू वन पावर वैसे रहेगी, five five twenty five, twenty five five one twenty five, one twenty five into two, two hundred fifty is the right answer. कोई मुश्किल किसी को? क्लियर हो गया? ठीक है, स्क्रीनशॉट लेते जाओ साथ साथ। चलिए नेक्स्ट करते हैं, सेकेंड पार्ट इसका। फाइव की पावर माइनस वन इंटू टू की power minus two into six की पावर, ऐसा तो नहीं लग रहा ना काफी ज्यादा जल्दी बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि छोटी सी वीडियो में सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करवा दूं। अगर आपको फिर भी लग रहा है मुझे कमेंट में बता देना, नेक्स्ट वीडियो जो होगी मैं थोड़ा सा आई समय, बट मेरी स्पीड ही ऐसी है, कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट्स खत्म कर सकूँ, ठीक है। अब कुछ बच्चों को तो मेरे बारे में पता है तो वो तो चलो मैनेज कर लेंगे, कुछ ऐसे भी होंगे जो न्यू कैंडिडेट होंगे, यूट्यूब चैनल से ही हमारे साथ जुड़े होंगे, तो मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि नेक्स्ट वीडियो में कोशिश ये करूंगा कि थोड़ा सा स्लो अगर पढ़ाने की कोशिश, अगर आपकी डिमांड हो तब, अदरवाइज मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी कंफर्टेबल है। जिसको भी अगर आता है तो स्पीड थोड़ा सा यूट्यूब की जो स्पीड्स होती है, वीडियो स्पीड जो होती है उसको मैनेज कर लेना। फिर भी अगर नहीं होगा तो दोबारा एक बार दोबारा रिपीट करके वीडियो सुन लेना, आ जाएगी समझ, ऐसा नहीं है कि आपको समझ नहीं आएगी, दैट इज माई गारंटी, ठीक है। चलिए फाइव की पावर माइनस वन और टू की पावर माइनस टू, पहले इसको सॉल्व करते हैं। फाइव की पावर वन इंटू टू की पावर टू कर दिया, जब भी न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को एक्सप्रेस किया पॉजिटिव साइन में एक्सप्रेस कर दी, वन अपॉन सिक्स की पावर वन, वन वन द वन, इसको ऐसे रखते हैं अभी, टू की पावर टू मीन्स फोर, Into one upon two to the four ही होगा ना यहाँ तक। One one the one, five to the twenty, five four the twenty into six, one upon two six the twelve, खत्म। टू फोर, गलती तो नहीं की है ना? One two four six one six four the twenty four और one twenty, yes that is the answer. ठीक है, ये तो छोटा सा ही था, इसमें रीजन क्या लिखोगे आप? एक ही रीजन आएगा कि x की पावर माइनस वन हमने एक्सप्रेस किया, बाकी तो कोई था नहीं, सभी मल्टीप्लाई के केस में, मल्टीप्लाई के केस में सीधा सीधा सॉल्व होते जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया? आंसर देख लेना, अगर फिर भी कोई आंसर में कोई कमी होगी तो नहीं, बट फिर भी चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो अच्छे से। ठीक है, चलें आगे। ठीक है, ट्वेंटी देख लो, मुझे ऐसा कुछ क्यों लग रहा है कि कुछ आंसर में कोई गड़बड़ी। One five inverse two two four five four the twenty और six two six the twelve, that's ठीक। गड़बड़ी तो कहीं दिख नहीं रही है, पार्ट यही है ना भाई, पार्ट चेक कर लो एक बार। फाइव इनवर्स, एक सेकंड के लिए मुझे पार्ट चेक कर लेने दो। ठीक है, यही आंसर है, शायद बुक में पार्ट में माइनस वन है तो आपको उस वजह से, बट इस तरीके से आंसर यही होगा, जो भी होगा वो आप देख लेना। ठीक है, बट इस पार्ट का अगर आंसर है वो यही होगा। ठीक है, उसमें नहीं घबराना, क्योंकि आपकी बुक में शायद मे बी यहाँ पे माइनस वन हो तो उस वजह से अगर होगा तो देख लो, अगर यहाँ पे ऐसा हो फाइव इनवर्स इंटू टू की power minus one into six inverse, तो आप उसको ऐसे लिखोगे one by five into one by two into one by six, तो five to the ten into six one upon sixty. शायद आपकी बुक में ऐसा भी पार्ट होगा, बट मे बी न्यू एडिशन की जो बुक है वो इसमें ये वाला पार्ट होगा। ठीक है, ओल्ड एडिशन का भी ध्यान रखो। चलिए नेक्स्ट करते हैं। चलो आज के लिए इतना ही, इसके पार्ट्स खत्म हो गए। नेक्स्ट वीडियो जो होगी उसमें मैं फाइव सिक्स सेवन जो भी क्वेश्चन होंगे, सिक्स सेवन जितने भी होंगे, इसको खत्म करेंगे। Poster, where is poster? Yes, ठीक है, okay, thank you so much. I hope you like my video. If you like my video please like, share and subscribe.